अपने डॉलर की हालत बचाने के लिए अमेरिका को मोदी के नाम का इस्तेमाल करना पड़ रहा है अपनी जनता को शांत करने के लिए, क्योंकि मामला बहुत बड़ा है। 16 नवंबर और 17 नवंबर को दो बड़ी रिपोर्टें आई है, जिसके बाद में अमेरिका को खतरा हो गया कि जापान, सऊदी और भारत मिलकर कहीं उसका पेट्रो डॉलर का मामला बिगाड़ ना दें। जापान और भारत ने तो सीधे तौर पर अपना विदेशी मुद्रा भंडार कम किया है, जबकि विशेषज्ञों का मानना है कि उन्हें इसकी जरूरत नहीं थी। अमेरिका के अंदर दुनिया भर के कई ट्रिलियन डॉलर जमा पड़े हैं, जो अगस्त के अंदर और सितंबर के अंदर जब कंपेयर किया गया तो उन्हें पता पड़ा ये बहुत तेजी से कम हो रहे हैं। एक ही महीने के अंदर 215 बिलियन डॉलर अमेरिका के अंदर जो जमा थे वो कई देशों ने निकाल लिए, जिसके अंदर जापान अकेले ने 80 बिलियन डॉलर निकाले थे। भारत का भी अगर देखा जाए तो पिछले पांच छह महीने के अंदर भारत भी तकरीबन अपना 100 बिलियन डॉलर कम कर चुका है, जो फॉरेक्स रिजर्व था, जो पहले के हिसाब से तो बुरी बात मानी जाती, मगर जो नए समीकरण बन रहे हैं उससे इस डॉलर को ही खतरा हो गया। अगर सारे के सारे देश अमेरिका से बोले अचानक से कि आपके पास में जो तकरीबन 8 ट्रिलियन डॉलर हमारे जमा है वापस कर दो, तो उनके डॉलर की वैल्यू खत्म हो जाती है। इसके अलावा अमेरिका की जो सबसे बड़ी पोजीशन है, यानी कि पेट्रो डॉलर वाली जो पोजीशन है, अगर उसका इस्तेमाल करना सऊदी अरेबिया और ओपेक कंट्री शुरुआत कर देती हैं तो डॉलर को तो कोई पूछेगा भी नहीं। अब ये जो मामला चल रहा है इसकी शुरुआत देखिए कि अमेरिका किस तरीके से यू टर्न मार रहा है और खासकर बाइडन सरकार मार रही है, जिन्होंने सऊदी के लिए जो स्टेटमेंट दिया था वो उसको भूल कर कह रहे हैं सबको कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। होता यह है कि 2018 के अंदर एक पत्रकार होता है जिसका नाम होता है Jamal khashoggi, जो कि अमेरिका के washington post नाम के एक अखबार में काम किया करता था और इस अखबार की इस प्रकार की इमेज है कि ये सारी एशियन कंट्रीज खासकर भारत, सऊदी सबके खिलाफ उल जलूल लिखता रहता है। हाल ही के समय jaishankar जी भी जब अमेरिका गए थे तो उन्होंने एक सवाल के जवाब में यह कहा था कि हम चाहे कुछ भी कर लें, यहां पर जो बैठे लोग हैं वो अपने हिसाब से क्या छापने वाले हैं उसका हमें पहले पता होता है। उनका इशारा भी इसी अखबार की तरफ था जो अपनी मनगढ़ंत बातें भारत के ऊपर थोपता रहता है। अब होता यह है कि 2018 के अंदर ये जो आदमी सऊदी के खिलाफ बहुत सारी चीजें लिख रहा था, ये तुर्की में जो इस्तानबुल की कॉन्सुलेट है सऊदी की, वहां पर जाता है और वहां पर इसको खत्म कर दिया जाता है। पूरे के पूरे मामले से अमेरिका का कोई लेना देना नहीं, मगर अमेरिका के अंदर जो ये आदमी होता है इसके एक कोई रिश्तेदार केस फाइल कर देती है। साथ ही के अंदर अमेरिका का जो खुफिया विभाग होता है वो एक रिपोर्ट बना के देता है और वो ये कहता है कि ये जो उसको मारा गया है ये सऊदी के crown prince के कहने पर मारा गया है। इसी वजह से 2020 के अंदर सऊदी के जो crown prince हैं उनको अमेरिका की अदालत के अंदर आरोपी बना लिया जाता है और उनको गिरफ्तार करने की बात चलने लगती है। इस समय जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं ये तो अपनी चुनावी सभाओं के अंदर भी कह चुके हैं कि जिसने भी ये काम किया है, यानी कि सऊदी प्रिंस को परोक्ष रूप से कह रहे थे कि उनको सजा दिलवा के रहेंगे, मगर अचानक से एक यू टर्न आ गया आज ही। 16 नवंबर को यूरोप के बैंक एक रिपोर्ट प्रकाशित करते हैं और उस रिपोर्ट के अंदर लिखा होता है कि पूरा का पूरा यूरोप रिसेशन के अंदर जा रहा है। केवल दो देशों को अगर छोड़ दो तो बाकी सभी के सभी देश धीरे धीरे अपना विदेशी मुद्रा कम करने में लगे हुए हैं। और उसके बाद में 17 नवंबर को अमेरिका की तरफ से भी रिपोर्ट आई जाती है कि बहुत सारे अन्य देश जिनको शायद जरूरत भी नहीं है वो भी अमेरिका से अपना डॉलर बाहर निकाल रहे हैं, यानी कि अमेरिका को अब उनको डॉलर देना पड़ेगा जो अभी तक उनके पास में पड़ा हुआ था। यहां पर एक और बात आप समझिए कि अमेरिका का Saudi के साथ में 1945 के अंदर एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसके अंदर अमेरिका ने कहा था कि आप तेल की खरीद फरोख्त के लिए केवल डॉलर का इस्तेमाल करें। ऐसा होता गया और समय के साथ में इनके पास में इतने डॉलर इकट्ठे हो गए कि अब ये सोचे कि अब क्या करें इन डॉलर्स का। तो जितने भी तेल का उत्पादन करने वाले देश हैं जिनके पास में डॉलर भर भर के पड़े थे, उन्होंने अमेरिका के साथ एक और एग्रीमेंट किया कि आप इन डॉलर्स को कहीं कहीं पर अलग अलग जगह लगा दो और इन डॉलर्स को कहा गया Petrodollar. अब पिछले काफी समय के अंदर जो तेलों की कीमतें हैं बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, मुनाफा बहुत ज्यादा बढ़ गया इन देशों का, तो Petrodollar बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, यानी कि वो सारे के सारे अमेरिका अलग अलग जगह इन्वेस्ट कर रहा है। ज्यादातर ये जो इन्वेस्टमेंट है ये अमेरिका के अंदर ही है। अगर इस Petrodollar को वापस निकाल लिया जाए, अगर सारे देश कहें हमें तो वापस चाहिए, साथ ही के अंदर उन देशों का जो विदेशी मुद्रा भंडार डॉलर के अंदर है वो वापस निकालने लग जाएं तो डॉलर तो जमीन पर है। 2014 के अंदर जब मोदी प्रधानमंत्री बने थे उस समय उनके साथ भी इसी प्रकार की कुछ घटनाएं हुई थी और उनको अमेरिका के अंदर कई सारे उनके खिलाफ भी केस किए हुए थे, जिनको तुरंत अमेरिका को हटाना पड़ा, क्योंकि मोदी ने आते ही क्या किया कि सबसे पहले उन्होंने जापान का दौरा को फाइनल किया। यह बात अलग है कि जापान वो तीसरे या चौथे नंबर पे गए थे, मगर उनकी जो विजिट जापान के अंदर फाइनल हुई थी वो सबसे पहले हुई थी। और इसी बात से अमेरिका ऐसा घबराया कि तुरंत यही बात उन्होंने कहा कि मोदी तो क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री बन गए इसीलिए अब उनको इम्यूनिटी है, उनके ऊपर कोई भी अभियोजन नहीं आ सकता। अमेरिका के अंदर इसी प्रकार से कई सारी जो चुनावी सभाएं होती थी वहां पर भी मोदी का नाम लिया जाता था और कहा जाता था उल्टी सीधी चीजें, जिस प्रकार से Saudi के crown prince के बारे में कही जाती थी। मगर अब जाकर मोदी का नाम लेकर उनके लिए कहा जा रहा है कि जैसे हमने मोदी को इम्यूनिटी दी थी वैसे ही इन Saudi prince को हम इम्यूनिटी दे रहे हैं। विदेश नीतियां होती हैं, आर्थिक नीतियां होती हैं, देश को वही आगे लेके जाती हैं जिन नीतियों के लिए भारत के लिए कहा गया कि इसके जो वर्तमान लीडरशिप है सामने आ रहा है कि इनकी हर एक नीति कितना सटीक काम कर रही है। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।